नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है सृष्टि क्लासेस के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल में। मैं आपका होस्ट एंड दोस्त शिवा आप सभी का स्वागत करता हूं और अभिनंदन करता हूं सृष्टि क्लासेस के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म। तो साथियों, हम बात कर रहे थे फर्स्ट ग्रेड के फर्स्ट पेपर की, और हमने अभी सब्जेक्ट देखा था कौन सा साथियों, हिंदी सब्जेक्ट। और हिंदी क्लास सब्जेक्ट में एक क्लास हमारी हो चुकी है, उसका अब क्या है, सेकंड भाग है। तो अब तक हमने देख लिया, अब तक आपने देखा कि सामान्य परिचय में क्या देखा, सामान्य परिचय में देखा कि हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति रचना कैसे हुई है। उसी प्रकार से आपने धीरे धीरे बढ़ते हुए देखा कि आपकी व्याकरण शब्द की व्युत्पत्ति रचना कैसे हुई है। तो आज हम साथियों देखने वाले हैं, आज हम देखने वाले हैं साथियों कि आपकी हिंदी है क्या, आखिरकार हिंदी है क्या साथियों। तो आपको पता ही है हिंदी आपकी क्या है, एक भाषा है। जिस तरह से इंग्लिश आपकी एक भाषा है, जिस तरह से पंजाबी एक आपकी भाषा है, जिस तरह से उड़िया एक आपकी भाषा है, उसी तरह से साथियों हिंदी एक क्या है, अपनी भाषा है। और हिंदी भाषा के प्रत्येक आपके जितनी भी भाषाएं हैं उन प्रत्येक भाषाओं के क्या होता है, एक निश्चित क्या होता है, व्याकरण होता है। तो आज हम साथियों देखने वाले हैं कि भाषा आखिरकार होती क्या है, किस चिड़िया का नाम है भाषा, भाषा के कितने रूप होते हैं, कितने माध्यम होते हैं, और भाषा है क्या आखिरकार। तो साथियों मैं आपको बता दूं, भाषा एक क्या होता है, संप्रेषण का एक माध्यम होता है, जरिया होता है, एक क्या होती है, युक्ति होती है, एक क्या होता है, तरीका होता है। अगर भाषा न हो साथियों, हमने कुछ बातें की थी भाषा के बारे में, अगर भाषा न हो साथियों तो हमारा संप्रेषण है वो नहीं हो सकता, आप मानो चाहे ना मानो, ये बात एकदम सौ परसेंट सच है साथियों कि अगर भाषा है तो ही हम क्या कर सकते हैं, संप्रेषण कर सकते हैं। जैसे मान लो साथियों, अगर मुझे बोलकर कुछ कहना है सामने वाले को, सामने वाले को अगर मुझे बोलकर कुछ कहना है, तो अगर मैं वो सामने वाला भाषा जानता ही नहीं है उसके जो मैं बोलकर कहना चाहता हूँ, या फिर वो बोलना जानता ही नहीं है, तो क्या वो मेरा संप्रेषण ग्रहण कर पाएगा? अगर उसे मुझे सुनना है, मेरी मन की भावनाओं और विचारों को क्या करना है, सुनना है, तो उसे पता होना चाहिए जो मैं भाषा बोल रहा हूँ। तो उसके लिए क्या आवश्यक है साथियों, उसके लिए हमें भाषा का ज्ञान आवश्यक है। तो भाषा आपकी होती क्या है साथियों, संप्रेषण का एक क्या होती है, माध्यम और जरिया होती है। तो सबसे पहले देख लेते हैं साथियों भाषा के बारे में, भाषा शब्द की व्युत्पत्ति कैसे हुई है। तो भाषा शब्द आपका मिलकर बना है, भाष आपका धातु है और आ आपका क्या है यहाँ पर साथियों, प्रत्यय। भाष आपका क्या है साथियों, धातु है, और आ आपका क्या है साथियों, इससे मिलकर क्या बनता है? भाषा शब्द। और भाषा का आपका भाष धातु है, उसका अर्थ क्या होता है साथियों? उसका अर्थ होता है कहना, प्रकट करना या उच्चारण करना। ये इसका क्या होता है? शब्द का अर्थ होता है भाष का। और इस शाब्दिक अर्थ क्या होता है? इस भाषा शब्द है, उसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? विचार प्रकट करना या बोलना। क्या करना साथियों? विचार प्रकट करना या बोलना आपका किसका होता है? आपका शाब्दिक अर्थ जो आपका भाषा शब्द का हो। और विचार और आपके भाव होते कैसे हैं साथियों? विचार और भाव आपके होते कैसे हैं? वो आपके अशाब्दिक होते हैं और अध्वन्यात्मक होते हैं। अशाब्दिक और अध्वन्यात्मक का अर्थ हो गया कि इसमें किसी भी प्रकार के शब्द नहीं पाए जाते, नहीं क्या पाई जाती, ध्वनि नहीं पाई जाती। अगर साथियों शब्द नहीं है, अगर साथियों ध्वनि नहीं है, तो क्या मैं संप्रेषण कर सकता हूं? तो विचार आपके भाव होते हैं, वो कैसे होते हैं साथियों? वो आपके होते हैं, एक तो अशाब्दिक होते हैं और, और क्या होते हैं? अध्वन्यात्मक का अर्थ हो गया, देखिए देखिए साथियों, अपने आप आ निकल कर आएगा। इसको तोड़कर देखो, अधन शब्द धन, शब्द धन इक, अधन शब्द धन इक, इसका अर्थ हो गया ये किससे मिलकर बना है? ए तो इसमें आपका क्या है? उपसर्ग है, उपसर्ग है साथियों। शब्द आपका क्या है? मूल शब्द है आपका साथियों, और इक आपका क्या है? इसमें क्या है? और इसी तरह से साथियों इसमें चले जाते हैं तो आपका अध्वनि शब्द कैसे मिलकर बना है? अधन ध्वनि धन आत्मक, यानी आत्मक, इससे मिलकर क्या बनता है साथियों? आपका अध्वन्यात्मक शब्द बनता है। अ हमारा क्या है? उपसर्ग। और उपसर्ग और प्रत्यय आपके क्या होते हैं? शब्द नहीं क्या होते हैं? शब्दांश होते हैं। पहले ही हमने इससे पहले वाला पहली वाली जो क्लास है उसमें हमने थोड़ी बहुत चर्चा की थी। और ए का हमने अर्थ देखा था, ए क्या अर्थ होता है? नहीं, नेगेटिव बंदा है ये वाला, नहीं, रहित, और क्या होता है? बिना। आत्मक का अर्थ होता है स्वरूप, क्या होता है साथियों? स्वरूप। और इधर वाली गली में देखें तो ए यहां पर भी आपका क्या है? उपसर्ग है। तो ए आपका उपसर्ग है, तो ए का अर्थ क्या होगा? यहीं पर जो अर्थ है यही आपका इस किसके अर्थ में आते हैं? नहीं के अर्थ में आते हैं, रहित के अर्थ में आते हैं, और किस में आते हैं? बिना के अर्थ में आते हैं, ये भी आते हैं। तो अब देखो साथियों, अब देखो इसका मतलब है जिसमें क्या नहीं हो, शब्द नहीं हो। इसका अर्थ क्या हो गया साथियों? इसका अर्थ हो गया कि जिस अशाब्दिक का अर्थ क्या हो गया? जिसमें क्या नहीं हो, शब्द नहीं हो। और अध्वन्यात्मक का अर्थ क्या हो गया? जिसमें क्या हो, ध्वनि के, ध्वनि, ध्वनि ये रही आपकी, ध्वनि का स्वरूप न हो, जिसमें क्या हो, ध्वनि का स्वरूप न हो, और जिसमें शब्द न हो, वो कौन से होते हैं? वो आपके विचार और क्या होते हैं? भाव होते हैं।
अगर हमें संप्रेषण करना है साथियों, अगर हमें कुछ कहना है तो ये देखो, मान लो साथियों, ये एक मुन्ना है, ये एक मुन्नी, ये एक क्या है, मुन्ना है, और ये एक क्या है। अगर इसे कुछ इसे कहना है, कुछ इसे कहना है तो क्या आवश्यक है, संप्रेषण आवश्यक। बिना आवाज किए हुए, बिना आवाज किए हुए, बिना शब्दों के प्रयोग किए हुए ये इसको कुछ कह सकता है क्या? नहीं कह सकता। तो इसके लिए आवश्यक क्या है, एक तो आपके क्या पास होने चाहिए, इसके पास शब्द होने चाहिए, एक क्या होने चाहिए, ध्वनि का स्वरूप होना। और ध्वनि, शब्द और ध्वनि का स्वरूप किसमें होता है, भाषा में। तो अगर ये मुन्ना अपनी फीलिंग्स इस मुन्नी को कहना चाहता है तो ये किसके माध्यम से कहेगा, या तो क्या करेगा, ये बोलकर कहेगा, बोलकर कहेगा तो आवाज निकलेगी, आवाज निकलेगी, इसका मतलब क्या हो गया, इसमें ध्वनि का स्वरूप होना। और आवाज निकलेगी तो वो कथन कहेगा, उसमें कुछ तो शब्द होंगे, कुछ तो शब्द होंगे। अगर शब्द है ही नहीं साथियों तो वो उसमें क्या नहीं है, यानी मन के अंदर वो भाव और विचार क्या है, दबकर रह जाएंगे। अगर उसमें वो कुछ नहीं कहेगा, अगर वो कुछ नहीं बोलेगा, कुछ लिखकर नहीं करेगा, कुछ संकेत नहीं करेगा, तो साथियों उसके मन के भाव और विचार है वहीं के वहीं दबकर रह जाए। अगर इसको बताना है तो किसका प्रयोग करना होगा, ध्वनि और शब्दों का प्रयोग करना। तो ये ध्वनि और स्वरूप का स्वरूप किसमें होता है, तो वो आपकी भाषा में। इस मुन्नू ने इस मुन्ने को कुछ, मुन्नी ने मुन्ने ने इस मुन्नी को कुछ कहा, तो कहा, और फिर इस मुन्नी ने इसका प्रत्युत्तर दिया। तो दो व्यक्ति हो गए, एक मुन्ना एक मुन्नी, एक मुन्ना एक मुन्नी, तो दो व्यक्ति हो गए, दोनों ने अपने संप्रेषण किया, एक जरिया, एक माध्यम बना कहने का, अपने मन के विचारों को प्रकट करने का एक जरिया बना। वो कौन सा बना साथियों, वो बना आपका भाषा। तो ये कौन सा होता है, क्या बिना भाषा के, क्या बिना भाषा के कोई संप्रेषण कर सकता है? तो नहीं। आपसे पूछे कि भाषा है क्या, तो आपका सही, एकदम सही आंसर होगा कि भाषा एक क्या है, संप्रेषण की क्या है, इकाई है। यानी अगर संप्रेषण करना है तो भाषा का ज्ञान होना आवश्यक है। तो उसके बाद में देख लिया आपने कि भाषा क्या है, भाष धातु से मिलकर, अप्रत्यय से मिलकर बना हुआ है, और इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है, विचार प्रकट करना या बोलना। उसके बाद में हमने देखा विचार और भाव आपके होते कैसे हैं, तो विचार और भाव आपके क्या होते हैं, अशाब्दिक और अध्वन्यात्मक। ये बात देख ली। उसके बाद में देख लिया कि आखिरकार ये विचार अध्वन्यात्मक होते कैसे हैं, क्यों होते हैं और उसमें स्वरूप क्यों नहीं पाए जाते, वो भी देख लिया। उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं, उसके बाद में देख लेते हैं इसकी परिभाषा। अब आखिरकार इसकी परिभाषा क्या है भाषा की, तो सबसे पहले देख लेते हैं परिभाषा जो आपका शब्द है वो किससे मिलकर बना हुआ है।
तो परिभाषा आपका जो शब्द है वो किससे मिलकर बना हुआ है? प्रीधन भास धन आ से मिलकर बना हुआ। प्री आपका यहाँ पर क्या है साथियों? ये आपका यहाँ पर क्या है? उपसर्ग है। क्या है साथियों? ये भास आपका क्या है? ये क्या है आपका? और आ आपका क्या है? क्या है? प्रत्यय है। और मैं आपको बता दूं, एक आपका ये वाला प्री होता है और ये एक आपका ये वाला प्री। ये आपका क्या है? ऊपर वाला, ऊपर वाला प्री है आपका क्या है? उपसर्ग है। अधिकांशतः जो उपसर्ग और जो आपके प्रत्यय होते हैं यानी शब्दांश दो होते हैं, दोनों में ही अधिकांशतः मात्राएं कैसी आती है? छोटी आती है। और नीचे वाली प्री का अर्थ क्या है? ये वाली क्या है? संज्ञा है, जो आप उड़ने वाली प्री मानते हो। तो इस प्री का छोटी वाली ई की प्री का अर्थ क्या होगा? उपसर्ग होगा ये वाला, और नीचे वाली प्री है वो क्या होगी? संज्ञा होगी। समझ गए? यानी उड़ने वाली क्या है? नीचे वाली, और बैठने वाली क्या है? ऊपर वाली। उसके बाद में देख लिया कि ये आपका प्री उपसर्ग होता है, भास धातु से मिलकर बना, आ क्या है इसमें प्रत्यय। हमने अभी देखा था कि आपकी भाषा है क्या? संप्रेषण का एक माध्यम और जरिया तरीका है। तो भाषा क्या है? संप्रेषण का वह माध्यम जिसके द्वारा हम अपने मन के भाव और विचारों का आदान प्रदान करते हैं, उसे भाषा कहते हैं। तो साथियों क्या हुई भाषा? संप्रेषण का एक ऐसा माध्यम जिसके द्वारा हम अपने मन के जो मन के जो भाव होते हैं, जो विचार होते हैं, उनका आदान प्रदान करने की एक क्या है? युक्ति है, तरीका है, माध्यम है। वो क्या है? जिस तरह से एक मुन्नी ने, एक मुन्ने ने एक मुन्नी से, एक मुन्ने ने पहली स्लाइड में हमने देखा, एक मुन्ने मुन्ने ने अपनी मुन्नी से क्या कहा? अपने भाव और विचार प्रकट किए। वो किसके माध्यम से प्रकट किए आखिरकार? वो प्रकट किए सिर्फ और सिर्फ भाषा के। तो ये क्या है? संप्रेषण का एक माध्यम जिसके द्वारा हम अपने भाव और विचारों का क्या करते हैं? आदान। अब बात आती है आपके भाषा के रूप कितने होते हैं और माध्यम कितने होते हैं, यानी कितने तरीकों से, कितने तरीकों से मैं अपने विचार आप तक पहुंचा सकता हूं और उस मुन्ने ने अपने मुन्नी को विचार प्रकट। तो वो आपके तरीके कितने होते हैं? तो मुख्य रूप से आपके जो तरीके पूछे जाते हैं वो आपके आते हैं दो तरीके होते हैं। तो डायरेक्ट रूप से आते हैं वो आपके दो तरीके होते हैं। एक होता है गौण तरीका, वो आपका होता है सांकेतिक। पहला आपका जो मुख्य रूप से होता है उसको बोलते हैं हम मौखिक भाषा या उच्चारित भाषा या उच्चारित रूप बोलते हैं। सेकंड आपका आता है उसको हम बोलते हैं लिखित रूप। क्या बोलते हैं? लिखित रूप बोलते हैं। तो मौखिक रूप में अगर हमें, मुझे मौखिक रूप में किसी का, किसी के साथ संप्रेषण करना है, किसी से कुछ कहना है, तो मैं बिना ध्वनि के क्या बोल, बिना ध्वनि के कुछ कह सकता हूं क्या?
तो मुझे सबसे छोटी इकाई क्या होगी उसमें? ध्वनि होगी। मौखिक भाषा की सबसे छोटी जो आपकी इकाई क्या होगी, वो आपकी होगी ध्वनि। कुछ मुझे कुछ कहना है, किसी का नाम ही पुकारना है तो मैं आवाज से पुकारूंगा, तो उसमें क्या होगी? ध्वनि होगी। लिखित भाषा की बात करें, इसमें हम क्या करते हैं, हम अपने मन के भाव और विचार को क्या करते हैं, लिखकर लिखी हुई विषय वस्तु से क्या करते हैं, ग्रहण करते हैं। यानी शब्द, वर्ण, अक्षर, ध्वनि संकेत होते हैं, लिपि चिन्ह होते हैं, उसके द्वारा हम क्या करते हैं, उसके भाव और विचार क्या करते हैं, प्रकट करते हैं। यानी लेखक होता है, उसकी लिखी हुई विषय वस्तु को जो पाठक होता है वो ग्रहण करता है लिखित भाषा। समझ गए? अब देखो लिखित भाषा में सबसे छोटी इकाई क्या होती है, तो इस वो होती है आपकी वर्ण। वर्ण से छोटी कोई भी इकाई नहीं होती जिससे हम क्या करते हैं, लिखकर अपने भाव और विचार प्रकट कर सकते हैं। ठीक है, शायद आप ये बात समझ गए। और तीसरा आपका गुण होता है, वो आपका तरीका होता है सांकेतिक। और सांकेतिक रूप में ये वाला शब्द कैसे मिलकर बना है, ये बना है संकेत धन एक प्रत्यय से। संकेत धन एक प्रत्यय से मिलकर क्या बनता है, सांकेतिक शब्द बनता है। संकेत का अर्थ होता है इशारे, इशारे यानी इशारों ही इशारों। इसमें क्या चलते हैं, संकेत चलते हैं, इशारे। समझ गए इतनी बात। अब हम देख लेते हैं आपके जो भाषा के मुख्य रूप या माध्यम कितने होते हैं साथी, वो होते हैं आपके तीन। तो सबसे पहला आपका कौन सा होता है, सबसे पहला आपका होता है आपका साथियों मुख्य रूप। मुख्य रूप कितने होते हैं, दो होते हैं, अभी हमने बात की थी। पहला आपका क्या होगा, उच्चारित या ध्वनि, उच्चारित रूप होता या मौखिक रूप बोलते हैं इसको। सेकंड आपका क्या होगा, लिखित रूप होगा साथियों। सेकंड आपका क्या होगा, लिखित रूप होगा। और उसके बाद में आपका क्या होगा, तीसरा आपका रूप क्या होगा, वो होगा आपका सांकेतिक। तीसरा कौन सा होगा, सांकेतिक रूप होगा। संकेत कभी निश्चित नहीं। अगर मैंने सामने वाले को कुछ कहा है तो वो उसका वही अर्थ निकाले, ये संभव नहीं है। मैंने कुछ संकेत किया सामने वाले के, सामने वाले के को मैंने कुछ संकेत किया तो वो ये निश्चित नहीं है साथियों कि वो मैंने जो मैं मैंने जो कहना चाहता हूं, मैं जो समझाना चाहता हूं सामने वाले को, वही वो समझे। अभी तो आपने मार कूट और पीट पिटाई देखी होगी, गलती से भी पिट जाता है कोई, वो संकेतों के माध्यम से होता है। कहना कुछ चाहता है और पब्लिक समझ कुछ और लेती है। तो अब हम देख लेते हैं, सबसे पहले आपका होगा, अगर आपसे पूछे उच्चारित रूप कौन सा होता है, मौखिक भाषा की सबसे छोटी जो आपकी इकाई होती है वो कौन सी होती है, वो आपकी होती है ध्वनि।
मौखिक भाषा की सबसे छोटी आपकी इकाई कौन सी होती है? ध्वनि। यानी आपकी उच्चारित भाषा की सबसे छोटी आपकी इकाई कौन सी होगी? वो होगी ध्वनि। उसके बाद में आपका है लिखित रूप में, लिखित भाषा की सबसे छोटी आपकी इकाई क्या होगी? वो होगी वर्ण होगी। और क्यों होगी अभी हमने चर्चा कर ली इसके बारे में। उसके बाद में हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। अब हम देख लेते हैं मौखिक भाषा कि आखिरकार मौखिक भाषा है क्या, यानी मौखिक भाषा किस चिड़िया का नाम है, मौखिक भाषा में होता है। इसमें क्या करते हैं हम, अपने जो भी मन के भाव और विचार होते हैं वो मौखिक रूप से बोलकर प्रकट करते हैं, यानी ध्वनि के द्वारा हम प्रकट कर लेते हैं। जैसे मानो साथियों, अगर आप कक्षा कक्ष में बैठे हो, जब आप छोटे बच्चे थे, नन्हे मुन्ने बच्चे थे, तो आप जब वार्तालाप करते थे तो वो आप लिखकर थोड़ी करते थे। अधिकतर जो आपकी वार्तालाप होती थी वो किसके माध्यम से होती थी? सिर्फ बोलकर ही होती। अब मैं आपको समझा रहा हूँ, कुछ कह रहा हूँ, कहना चाहता हूँ, तो मैं अब आप मैं अपने विचार है वो किसके माध्यम से प्रकट कर रहा हूँ? वो सिर्फ और सिर्फ मौखिक भाषा के माध्यम से प्रकट कर रहा हूँ, यानी मैं कुछ बोलकर आपको कह रहा हूँ। समझ गई इतनी बात? जिस तरह से भाषण होता है साथियों, तो भाषण है वो आप जब 26 जनवरी अब आने वाली है, 15 अगस्त, जिसमें आप जब छोटे बच्चे थे तो आपने स्पीच सुनी होगी साथियों, वो ऐसे बोलकर अपनी बोलकर विचार प्रकट करते थे, सुना होगा। जो आपका संगीत होता है, जो महिलाओं का जो संगीत होता है वो किसके माध्यम से होता है? मौखिक रूप। ठीक है। अब आप देखो ये क्या होता है, संप्रेषण का वह माध्यम जिसमें हम ध्वनियों का उच्चारण करके या बोलकर, अब हम क्या करेंगे, सिर्फ ध्वनियों का क्या करेंगे, उच्चारण करेंगे और बोलकर अपने विचार और भावों का आदान प्रदान करते हैं, उसे क्या कहते हैं? डू यू अंडरस्टैंड? समझ में आई इतनी बात? यानी इसमें सिर्फ हम क्या करेंगे, जो हमारे मन के भाव और विचार हैं उनका क्या करेंगे, आदान प्रदान करना है, तो हमें सिर्फ क्या कैसे करेंगे, ध्वनियों का उच्चारण कर कर करेंगे साथियों। यानी बोलकर कुछ कहेंगे। अगर मुझे सामने वाले को कुछ कहना है, कुछ समझाना है, तो मैं क्या करूंगा, सिर्फ और सिर्फ बोलकर अपने विचार प्रकट करूंगा। तो अपने मन उपयोग। और ये आपका क्या होता है, जिससे मैंने बोलकर कुछ कहा, कुछ देखो जुबान का पक्का जुबान का कच्चा, आपने नाम सुना, ये कि बंदा है वो जुबान का कच्चा है, ये वो व्यक्ति है जो जुबान का पक्का है। पहले जो प्राचीन समय में होते थे, जो जिसने कह दिया सो कह दिया, अटल होता था उसका निर्णय, उसका अटल होता था। आज के समय में नहीं है साथियों, नहीं है।
समय समय पर अपने विचार पर चेंज होते रहते हैं। तभी तो आप देख लीजिए जो विश्वसनीय आज आज के टाइम में आपकी भाषा है वो कौन सी है, वो लिखित भाषा है। जब भी आप जमीन खरीदो मान लो, तो हमें क्या है, स्टाम्प चाहिए, उस पर लिखित रूप चाहिए कि ये वाला बंदा इसकी जमीन है वो इस मैंने इसको दे दी है। पहले क्या होता था, सिर्फ जबान ही चलती थी, आज के टाइम में नहीं होता है। तो देखो ये क्या है, अस्थायी रूप है। तो अस्थायी रूप है, बोल दिया सो बोल दिया, प्रमाणित थोड़ी है, अस्थायी रूप है। उसके बाद में प्राचीन काल की, पहले आपके जमाने में क्या होता था, जो सबसे ज्यादा आपकी लोकप्रिय कौन सी थी, यही थी मौखिक भाषा थी। तो प्राचीन काल की भाषा कौन सी है, इसके उपनाम आपसे पूछे कि ये क्या है साथियों, एक तो अस्थायी रूप है, भाषा का कौन सा रूप है, ये वाला अस्थायी रूप है। दूसरा आपसे पूछे प्राचीन काल की आपकी भाषा कौन सी है, तो वो आपका टिक आप मारोगे किसको, मौखिक भाषा। उसके बाद में आपसे पूछे वैदिक काल की, यानी आपका इसका क्या हो गया, वैदिक शब्द किससे मिलकर बनता है, वेद धन इक प्रत्यय से मिलकर बनता है, कौन सा, वैदिक। यानी वेद पुराणों के समय की जो भाषा है वो आपकी कौन सी होती, तो वो आपकी सिर्फ और सिर्फ होती थी मौखिक भाषा। प्रमाणिक काल की भाषा, पौराणिक सॉरी पौराणिक काल की भाषा कौन सी है, जो वो आपकी क्या है, मौखिक भाषा। यानी जो आपके पौराणिक पात्र थे, पौराणिक पात्रों में, पौराणिक समय में आपकी, प्राचीन समय में आपकी कौन सी भाषा चलती थी, वो आपकी सबसे ज्यादा चलती थी, वो आपकी मौखिक भाषा। अब आप इसके उदाहरण देखो साथियों, जैसे आप टेलीफोन पर वार्तालाप करते हैं, खालिस्तान से आप जब टेलीफोन पर बात करते हो अपने मम्मी डैडी से, सामने वाली से, सामने वाले से, जब आप वार्तालाप करते हो, तो जब फोन पर आप वार्तालाप करते हो, क्या वो लिखकर आप करते हो? नहीं करते। लिखकर किसमें करते हो, जैसे व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम हो गया, आपको कुछ सेंड करना है तो वो आप उसके माध्यम से। लेकिन अब टेलीफोन से आप वार्तालाप करोगे तो कौन सा रूप होगा, वो आपका होगा मौखिक रूप। उसके बाद में जितने भी नाटक होते हैं, अभिनय किए जाते हैं साथियों, वो एक पर्दे पर इस तरह से प्रेजेंटेशन दी जाती है, सामने पब्लिक बैठी होती है। जब आपने देखा होगा गांव में जो आपकी रामलीला होती थी, कृष्ण लीला होती थी, उसमें पात्र आपके समक्ष होते थे, वो बोलते थे, कुछ कहते थे, तो सिर्फ और वो किसके माध्यम से प्रेजेंटेशन देते थे अपनी, वो आपकी देते थे मौखिक रूप। तो कौन सी हो जाएगी सेकंड में आपका नाटक आएगा, तो वो किसमें आएगा, मौखिक रूप। तीसरा आपका आएगा दूरदर्शन। दूरदर्शन में आप जो भी देखते हो वो कौन सा होता है, आपका मौखिक होता है। उसके बाद में भाषण देना मैंने आपको पहले ही बताया, पंद्रह अगस्त, छब्बीस जनवरी पर जो भी आपके कार्यक्रम होते हैं तो एक होता है जो पब्लिक स्पीकर होता है, वहां पर बोलने वाला होता है, तो वो भाषण देता है। जैसे आपके प्रिंसिपल सर हैं तो वो भाषण देते हैं, तो वो कैसे देते हैं, वो बोल कर देते हैं, तो वो भी कौन सा रूप हो गया, वो मौखिक रूप। उसके बाद में वार्तालाप।
जब आप बच्चे थे तो बात करते थे, और अब आपके संगी साथियों के साथ में अब फेस टू फेस बात करते हो तो लिख कर करते हो क्या? सॉरी सर नहीं। तो कैसे करते हो? ऐसे करते हो मौखिक। तो वो आपका कौन सा हो जाएगा साथियों? वो आपका हो जाएगा मौखिक भाषा। हो गई इतनी बात। उसके बाद में हम चलते हैं अगली भाषा, यानी आपकी आती है लिखित भाषा, लिखित रूप में। तो इसमें हम देख लीजिए साथियों, आपकी सेकंड आपकी कौन सी हो जाएगी, वो आपका रूप होगा लिखित होगा। इसमें हम विचार और प्रकट किससे कैसे करते हैं, हम चिन्हों के द्वारा करते हैं, अक्षरों के द्वारा करते हैं, वर्णों की सहायता से अपने मन के विचारों और भावों का क्या करते हैं, आदान प्रदान करते हैं। अगर मुझे कुछ कहना है, इसमें क्या होता है साथियों, एक तो होता है लेखक, एक होता है साथियों पाठक। लेखक कौन होता है? लिखने वाला होता है। वो अपने भाव और विचार किसमें करेगा? लिखकर प्रकट करेगा। और ये क्या करेगा? उस लिखी हुई विषय वस्तु को पाठक क्या है, उसको लिखी हुई विषय वस्तु को से पढ़कर अपने अर्थ को क्या करेगा, ग्रहण करेगा। ठीक है, उसी तरह से आपके इसमें भी होता था। इसमें कौन सा होता है? इसमें मौखिक में आपके होता है एक तो श्रोता होता है, एक कौन सा होता है, एक होता है आपका श्रोता, यानी जो आपका सुनने वाला, सुनने वाला। एक क्या होता है? वक्ता। वक्ता क्या होता है? बोलने वाला। नहीं, ये वक्ता, ये वक्ता कुछ इसको श्रोता को कुछ कहेगा, तो ये वक्ता क्या है? बोलने वाला, और श्रोता क्या है? वक्ता की बात को सुनकर अर्थ ग्रहण करता। उसी प्रकार से साथियों इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, इसमें आपका लिखित भाषा में होता है एक तो लेखक, लेखक और दूसरा कौन सा होता है? पाठक। ये अपने विचार लिखकर प्रकट करेगा और नीचे वाला जो पाठक है, लेखक की विषय वस्तु लिखी हुई है उसके विचारों को ग्रहण करेगा। तो इसमें कैसे ग्रहण करेगा? ये जो विषय वस्तु इसने लिख दी, लेखक ने लिख दी, तो इसमें जो अक्षर लिखे हुए हैं, वर्ण लिखे हुए हैं, जो चिन्ह लिखे हुए हैं, संकेत लिखे हुए हैं, उन संकेतों की सहायता से अब उसके मन के विचारों को क्या करता है और भावों को क्या करता है, प्रकट करते हैं, लिखकर प्रकट करते हैं। तो उस लिखी हुई विषय वस्तु को क्या करते हैं, पढ़कर उसे ग्रहण करते हैं। तो वो कौन सी हो गई आपकी लिखित भाषा हो। तो क्या होगी इसकी सही डेफिनेशन देखो साथियों, संप्रेषण का वह माध्यम जिसमें हम चिन्हों, अक्षरों, वर्णों की सहायता से मन के विचारों या भावों को लिखकर प्रकट करते हैं, उसे लिखित भाषा।
इसमें क्या होगा साथियों, ये आपका स्थायी रूप होगा। एक तो भाषा का कौन सा होगा, स्थायी रूप होगा। जैसे आप देखो, अगर आपने जमीन खरीदनी है तो आप कागज पर पहले क्या करते हो, रजिस्ट्री, नामकरण, ये सब कुछ करवा लेते हो। उसके बाद में आपको विश्वास हो जाता है, ट्रस्ट हो जाता है कि ये जमीन है वो मेरी है, ये प्लॉट है वो मेरा है। तो सबसे ज्यादा आप क्या करते हो, वो लिखित रूप में चलता है। तो ये कौन सा होगा, स्थायी रूप होगा। उसके बाद में वर्तमान काल का प्रमाणिक जो आपका प्रमाण धन एक प्रत्यय से मिलकर बनता है, कौन सा प्रमाणिक शब्द, वो रूप आपका कौन सा है, वो कौन सा होगा, लिखित रूप। जो आपका पौराणिक रूप होगा वो कौन सा होगा, वो आपका होगी मौखिक। और प्राचीन काल का जो आपका प्रमाणिक रूप होगा वो कौन सी होगी, लिखित भाषा। उसके बाद में आ गई आपके उदाहरण। जैसे आपको लेख लिखना है, जैसे आपको सर ने या मैम ने, आपकी प्यारी मैम ने आपको लिखने के लिए कुछ दिया है कि आपको गाय पर लेख लिखना है, जैसे आपको रक्षाबंधन पर लेख लिखना है, जैसे आपको गरीबी पर लेख लिखना है, जैसे आपको बेरोजगारी पर लेख लिखना है, तो आप क्या करोगे, आप उस टॉपिक को चका और क्या किया आपने, लिखकर अपने विचार प्रकट करोगे। ये इसके ये होता है, चार टांगे होती हैं, इसके एक पूंछ होता है, दो आंखें होती है, एक सींग होता है, गाय पर इस तरह लिखते हो आप, दूध देती है, पालतू पशु। तो आप वो लिखोगे तो अपने विचार कैसे प्रकट करोगे, अपने मन के भाव को वो आप लिखकर प्रकट करोगे। और फिर क्या है, टीचर्स क्या करेंगे, मैम आपके सर हैं वो क्या करेंगे, उस लिखी हुई विषय वस्तु को आपको पढ़ेंगे, पढ़ेंगे और फिर उसके मन के भाव जो आपने लिखे हैं, विचार प्रकट किए हैं, उसका ग्रहण करेंगे। तो क्या हो गया, जैसे लेख हो गया, समाचार पत्र हो गया। आपको जब भी समाचार पत्र सुबह सुबह आता है तो आप खोलते हो, लिखी हुई विषय वस्तु होती है, फिर आप क्या करते हो, उसको पढ़ते हो कि ये आज हमारे समाज में ये ये हो गया, वो हो गया, फलानिया हो गया, ढिंकड़ा हो गया। वो आप कैसे करते हो, सिर्फ वो लिखी हुई विषय वस्तु को पढ़ते हो। उसके बाद में कहानी है, प्रेम मुंशी प्रेमचंद की कोई स्टोरी आप पढ़ रहे हो तो पहले जो लिखी हुई है आपकी विषय वस्तु उसको क्या कर रहे हो, फिर पढ़ते हो, तो वो कौन सी हो गई कहानी, जीवनी हो गई किसी की। उसके बाद में संस्मरण हो गया। उसके बाद में जो आपकी पाठ्य पुस्तक है जितनी भी आप जब अब देख लो, आपके पास कोई गाइड होगी, आपके पास पहले से कोई गाइड होगी तो उसमें आप कैसे करते हो, लिखी हुई विषय वस्तु को ग्रहण करते हो। कोई तार हो गया तो वो भी क्या है, जैसे आपका पत्र हो गया वो भी क्या हो गया, इसमें लिखी हुई विषय वस्तु होती है, उसके द्वारा आप क्या करते हो, अपने विचारों और भावों का क्या करते हो, आदान। समझ में आई या नहीं समझ में आई बोलो। आपकी खोपड़ी में इतना घुस गया क्या? अब आपकी लास्ट में आपकी एक और रूप चलता है, वो आपका होता है सांकेतिक भाषा। कौन सी होती है साथियों? वो आपकी होती है सांकेतिक भाषा। सांकेतिक भाषा।
तो इसमें क्या होता है, संकेत ही इशारों में, संकेतों और इशारों के द्वारा अपने मन के भाव और विचार प्रकट किए जाते हैं। क्या होगा, संप्रेषण का वह माध्यम जिसमें हम संकेतों या इशारों के द्वारा अपने मन के विचार या भावों का आदान प्रदान करते हैं, उसे करते हैं उसे करते हैं उसे सांकेतिक भाषा कहते हैं। अगर हमें मन के विचार और भाव प्रकट करने हैं, अगर संकेतों और इशारों में हो रहा है, तो वो कौन सी होगी, वो आपकी होगी सांकेतिक। जिस तरह से आप अपने गांव से शहर में जा रहे हो तो आपके रास्ते में एक ट्रैफिक पुलिस वाला आपको मिलेगा, वो संकेत करता है कि रुको, आओ, चलो, इधर बढ़ो, इधर वाले रुके। तो आपने वो संकेत किए, इशारे किए, वो कौन सी भाषा में आएंगे, सांकेतिक भाषा। वो सारे के सारे किस में आएंगे, सांकेतिक भाषा। जब भी आप देखो, आप क्रिकेट देखते हो तो वहां पर आउट, नोट आउट, छक्का, चौका, सब कुछ जितने भी आपके संकेत हैं वो आप समझ पाते हो कि ये आउट हो गया, छक्का लग गया, चौका लग गया। आप कैसे समझ पाते हो? वो बोलकर चिल्लाकर थोड़ी कहता है अंपायर कि आउट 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 आउट, नहीं, वो संकेत करता है एक निश्चित कि ये आउट है या कुछ और है, चौका लगा है, छक्का लगा है या कुछ और घटना घटी है या नो बॉल है, सब कुछ संकेत करता है। तो वो भी कौन सी होती है, संकेतिक भाषा। और संकेत आपको पता है वो कभी निश्चित नहीं होता, संकेत कभी निश्चित नहीं। मैंने कुछ कहा किसी को, कुछ संकेत किया, वो वही समझे, ये निश्चित नहीं है, वो निश्चित नहीं है। तो जब तक कोई आपका, जब तक कोई सार्थक शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाए साथियों, जब तक कोई सार्थक शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाए या सार्थक ध्वनि, सार्थक शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाए, तब तक प्रत्येक आवाज क्या होती है साथियों, वो संकेत होती है। जिस तरह से आप कहीं जा रहे हो और आपकी यहाँ पर गाड़ी में, बस में जा रहे हो, आगे क्या है, रोड जाम है, तो आप यहाँ पर ड्राइवर साहब क्या करते हैं, पों पों पी पी करते हैं, पों पों पी पी हॉर्न बजाते हैं। तो हॉर्न बजाते हैं, हॉर्न बजाने से उसको संकेत दिया, संकेत दिया कि हमें साइड चाहिए, तो वो एक क्या होता है, संकेत होता है। तो संकेत होता है तो वो कौन सी भाषा में आता है, हॉर्न बजाना क्या आता है, सांकेतिक भाषा में आता है। उसी तरह से साथियों, आप शाम की ढली हुई शाम की सुबह सुबह, सॉरी सुबह सुबह तावड़े की धूप निकली हुई है, उसमें आप गए छत पर और दानों दाने डाल दिए और वहाँ पर चिड़िया बैठी हुई थी और चिड़िया उन्हें चैं चैं कर रही थी। तो चिड़ियों का चहकना वो कौन सी आती है, वो भी आपके सांकेतिक भाषा में।
वो भी किसमें आते हैं? सांकेतिक भाषा में। उसके अलावा अगर मूक बधिर बच्चे हैं, यानी जो बच्चे बोल नहीं सकते, जो बच्चे बोल नहीं सकते, कुछ कह नहीं सकते, वो अपने विचार और भाव कैसे प्रकट करेंगे? वो अपने विचार और भाव कैसे प्रकट करेंगे साथियों? वो भी किसमें करते हैं? सांकेतिक भाषा में। तो ठीक है, इतना आप समझ पाए होंगे। तो ना हो तो तब तक प्रत्येक आवाज क्या होती है? संकेत होती है। अब हम देख लीजिए, आगे बढ़ते हैं और देख लीजिए उदाहरण आपके आ गए सांकेतिक भाषा के मूक बधिर व्यक्तियों का क्या है? वार्तालाप। अगर बच्चे क्या है, मूक बधिर या बोल नहीं सकते हैं, तो उनकी जो बातचीत होगी वो किसके अंदर आएगी, कौन सी भाषा के अंदर आएगी? वो आपकी आएगी सांकेतिक भाषा। उसके बाद में आपका सेकंड है गाड़ियों का हॉर्न बजाना है, वो किसमें आएगा? वो आपका आएगा सांकेतिक भाषा। उसके बाद में है अगर कोई चौराहे पर खड़ा यातायात नियंत्रित करता आपका सिपाही होता है, वो आपको संकेत करता है, तो वो कौन सी भाषा के अंदर आता है? सांकेतिक भाषा के। उसके बाद में चिड़ियों का चहकना, चिड़िया जो चैं चैं कर रही है, कुत्ते जो भौंक रहे हैं, वो भी आपके किसके अंदर आएंगे? वो भी आपके सांकेतिक भाषा। उसके बाद में देख लीजिए, तो ये आपको कैसा लगा आज का हमारी क्लास कैसी लगी आपको? देखते रहिए, मुस्कुराते रहिए आपके सृष्टि क्लासेस के यूट्यूब चैनल के साथ में। तो आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए और फ्रेश वीडियो में। और कल हम साथियों पढ़ने वाले हैं आपके राजभाषा या राजकीय भाषा कौन कौन सी होती है, कैसे होती है, कौन सी है, किस अनुच्छेद में क्या कुछ लिखा हुआ है। तो देखना ना भूलें और टिके रहिए, डटे रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल सृष्टि क्लासेस के प्लेटफॉर्म।